भारत विरोधी अमर्यादित बयान देने वाले चीनी राजदूत के बयान के खिलाफ बोलने पर नेपाल में पूर्व मंत्री महेंद्र यादव पर जानलेवा हमला होता है। दरअसल काठमांडू में रिपोर्टर्स क्लब में वो एक पत्रकार वार्ता को संबोधित कर रहे थे और जब पत्रकार वार्ता को संबोधित करके निकले तो उन पर जानलेवा हमला किया जाता है, धारदार हथियार जिसे khukuri कहते हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से महेंद्र यादव, जो कि नेपाल सरकार की सत्ताधारी पार्टी के सह महासचिव हैं और इसके अलावा वो पूर्व में मंत्री भी रह चुके हैं, उन पर हमला होता है। क्या चीन के राजदूत जो कि नेपाल में उन्होंने भारत के खिलाफ क्या कुछ कहा था ये बताएंगे, लेकिन भारत के खिलाफ उन्होंने अमर्यादित बयान दिया था। लेकिन तस्वीरों में और वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे धारदार हथियार से उन पर हमला होता है और गर्दन पे हमला किया जाता है, जिससे उनका खून बहुत बह गया है और डॉक्टरों का कहना है कि उनकी हालत गंभीर बनी हुई है। जो हमलावर है उसका नाम श्याम सापकोटा है और उसकी उम्र 45 वर्ष है। क्यों हमला करता है इस बारे में जानकारी अभी जुटाई जा रही है पुलिस की तरफ से, लेकिन महज चीनी राजदूत के भारत विरोधी बयान के एक दिन के बाद महेंद्र यादव प्रेस वार्ता करते हैं रिपोर्टर्स क्लब में काठमांडू में, और प्रेस वार्ता करके जैसे ही निकलते हैं पत्रकारों के साथ तो उन पर यह व्यक्ति जिसका नाम श्याम सापकोटा है वो हमला कर देता है और वो अंदर ही प्रेस वार्ता के दौरान बैठा हुआ भी था और वो महेंद्र यादव को सुन रहा था। और महेंद्र यादव ने पत्रकारों को संबोधित करते हुए कहा कि चीनी राजदूत चेन सोंग ने जिस तरह का बयान दिया भारत विरोधी, ये राजनयिक गरिमा के खिलाफ है और इस तरह का ज्ञान नेपाल को देने की जरूरत नहीं है। दरअसल चेन सोंग जो कि चीनी राजदूत है नेपाल में, उन्होंने भारत विरोधी बयान दिया था नेपाल के एक कार्यक्रम में और यहां तक कह दिया था कि यह नेपाल के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है कि भारत उसका पड़ोसी है। भारत और नेपाल के रिश्ते पे सवाल उठाए थे, यहां तक नेपाल को नसीहत दी थी कि भारत के लिए के साथ संबंध नेपाल के आर्थिक रिश्ते के लिए ठीक नहीं है और नेपाल को भारत से अपने आर्थिक रिश्ते और सामान्य संबंधों को कम करना चाहिए और चीन से व्यापार और आर्थिक रिश्ते को बढ़ाना चाहिए। यहां तक भारत विरोधी बयान देते हुए चीनी राजदूत ने कहा कि भारत जिस तरह से अपने आप को सक्षम और सबल बताता है आर्थिक तौर पे, वो दरअसल दिखावा करता है, जबकि स्थिति बहुत कमजोर है। नेपाल के राजनयिकों और नेपाल के राजनयिक विशेषज्ञों ने भी चीनी राजदूत के बयान की आलोचना की और ये साफ कहा कि ये बयान राजनयिक गरिमा के खिलाफ है। और उसके बाद आज महेंद्र यादव जो कि सत्ताधारी पार्टी में सह महासचिव हैं, वो एक प्रेस वार्ता करने पहुंचे थे। प्रेस वार्ता भी करते हैं, चीनी राजदूत को कहते भी हैं कि इस तरह के बयान को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, आप नेपाल को राजनैतिक ज्ञान न दे। और जैसे ही प्रेस वार्ता करके बाहर निकलते हैं, 45 वर्षीय श्याम उन पर हमला कर देता है गर्दन पे और पुलिस उसे धर दबोचती है। लेकिन महेंद्र यादव की हालत बहुत गंभीर बनी हुई है और नेपाल के तमाम राजनयिक, जैसा हम बता रहे थे कि वो चेन सोंग के बयान की लगातार आलोचना कर रहे हैं कि इस तरह का बयान किसी राजदूत को नहीं देना चाहिए। आपको याद होगा कुछ महीने पहले तक नेपाल में एक महिला राजदूत थी जो चीन की तरफ से नियुक्त थी, वो भी लगातार नेपाल के आंतरिक मामलों में दखल देती थी और भारत के खिलाफ षड्यंत्र रचने में उनकी अहम भूमिका होती थी। और अब जो राजदूत पहुंचे हैं उन्होंने भारत विरोधी बयान सार्वजनिक मंच पे दिया और उसका वीडियो भी बहुत वायरल हुआ। इस तरह का बयान आमतौर पे कोई भी राजनयिक किसी दूसरे देश के खिलाफ नहीं देता है, लेकिन चीनी राजदूत ने सारी गरिमा का उल्लंघन किया।